जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करने वाले हैं बुध के राशि परिवर्तन की। महीने में दो तीन ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं, लेकिन जब कोई ग्रह राशि परिवर्तन करता है उस समय कहीं ना कहीं जीवन में कुछ परिवर्तन आता है। तो बुध राशि परिवर्तन कर रहे हैं, बुध धनु राशि से निकल करके मकर राशि में जा रहे हैं और मकर राशि में जब बुध जाएंगे, हालांकि सूर्य के साथ संधि होगी, युति होगी, तो ये एक तरह से बुध आदित्य योग उत्पन्न होता है। शुभ है, बुरा नहीं है, लेकिन किसी के ऊपर अगर इसका नकारात्मक असर आता है तो वो बिल्कुल नहीं आएगा। हालांकि बहुत लंबे समय के लिए बुध का ये परिवर्तन नहीं है, मात्र 19 दिन के लिए परिवर्तन है, लेकिन जीवन में बदलता क्षण, एक क्षण जीवन को बदल जाता है। तो आइए पहले आज का हम पंचांग देखेंगे, फिर हम आगे की बात करते हैं। 6 फरवरी सन 2023, संवत 2079, दिन आज सोमवार। आज से फाल्गुन मास भी प्रारंभ हो गया है। फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष, तिथि प्रतिपदा, नक्षत्र आश्लेषा, राहु काल 7:30 से 9, दिशा शूल पूर्व दिशा। अब बुध का जो ये राशि परिवर्तन है, हालांकि अल्पकाल के लिए है, लेकिन हम प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि ये सभी के लिए शुभ हो। अब जब 7 तारीख को, 7 फेब को बुध राशि परिवर्तन करेंगे, धनु से निकल करके मकर में जाएंगे, उस समय आकाश में क्या मानचित्र बनेगा, मतलब उस वक्त की क्या कुंडली बनेगी। आइए आप अपनी स्क्रीन के ऊपर एक बार वो कुंडली नज़र करें। अपनी स्क्रीन के ऊपर कुंडली देखें। 7 फरवरी को सात बजकर के उनतीस मिनट पर बुध राशि परिवर्तन जब करेंगे तो क्या कुंडली बनती है देखें। मेष लगन की कुंडली बनाई है। मेष लगन में राहु, द्वितीय में मंगल, पंचम में चंद्र, सप्तम में केतु, दसम में बुध और सूर्य, ये बना बुध आदित्य योग। एकादश में शनि और शुक्र, द्वादश में बृहस्पति मीन राशि के, अपनी राशि के। तो आपने कुंडली देखी, बुध ने किसके साथ युति की? सूर्य के साथ। जब बुध सूर्य के साथ युति करते हैं तो बुध आदित्य योग बनता है और ये शुभ होता है। तो आप ये चिंता मत करना कि ये 18-19 दिन जो भी हैं ये आपके कमज़ोर जाएंगे। बस कुछ छोटे से हम उपाय बता रहे हैं, वो आप करिएगा। आप उपाय नोट करें।
और इससे पहले एक चीज़ और बताएं, बुध क्या है? बुध गणित के स्वामी है, बुध आपकी वाक कौशल के स्वामी हैं, बुध आपकी वाक चातुरी हैं। अब चतुर बहुत लोग हैं, लेकिन वाक चातुरी यानी कि आपकी बातों से भी आपके अंदर चतुरता आए, तो बुध बहुत बड़े वो हैं, संगीत के स्वामी हैं। आप अगर संगीत के क्षेत्र में हैं, आपके बुध अच्छे होने चाहिए। आप कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं, आपके बुध अच्छे होने चाहिए। आप कोई स्पीच देते हैं, आपके बुध अच्छे होने चाहिए। आप शिक्षक हैं, आप कोई वक्ता हैं, या आप कोई सामाजिक सोशल वर्कर हैं, आपके बुध अच्छे होने चाहिए। तो बुध का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। आइए आप कदम बढ़ाते हैं उपाय की तरफ। क्या उपाय करना है आपको? बुधवार के दिन सुबह सुबह स्नान आदि करके आप बुध का एक बीजात्मक मंत्र पढ़ें अपनी दैनिक पूजा के साथ। मंत्र आप लिख सकते हैं, हम आपको मंत्र लिखवा रहे हैं। देखिए आप लिखें ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम सह बुधाय नमः। लिखें, दोबारा लिखें, ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम सह बुधाय नमः। ये बुध का बीजात्मक मंत्र होता है। सिर्फ दो बुधवार आपको 7 फेब से लेकर के 26 फेब के बीच में दो बुधवार आपको ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम से बुधाय नमः, या इसका एक लघु मंत्र भी होता है ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। ठीक, ये दो मंत्र हैं। इन दोनों में से जो भी आपकी जिह्वा पर आसानी से चढ़े उस मंत्र को आप पढ़िए। कितनी देर? 5 मिनट। माला जानते हैं, एक माला आप करिए। अब जो लोग मंत्र नहीं पढ़ पाते वो क्या करें? बुधवार के दिन भगवान श्री गणपति को मोदक चढ़ाएं, हरी दुर्वा 108 बार हरी दुर्वा भगवान गणपति को चढ़ा दें। ओम बम बुधाय नमः, ओम बम बुधाय नमः, ओम बम बुधाय नमः बोलते हुए देखो कितना आनंद आएगा। या पक्षियों को बाजरा, 2 4 5 मुट्ठी पक्षियों को बाजरा डाल दें, बहुत अच्छा आपको इसका रिलीफ मिलेगा। बस केवल बुध का मंत्र पढ़ने से बुध का रंग हरा होता है। हरा दान करने से पक्षियों को, जैसे मैंने बाजरा बताया, या भगवान श्री गणपति को हरी हरी दुर्वा चढ़ाने से आपके बुध बहुत अच्छे रहेंगे। बुध का प्रभाव आपके ऊपर बहुत शानदार तरीके से कार्य करेगा। बस इतना भर करना था। और बाकी फैब के महीने में मेष राशि से मीन राशि तक के हमने समस्त उपाय बताए हैं, आप उन्हें अच्छे से करिएगा, उनसे भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इसी महीने सूर्य भी राशि परिवर्तन करेंगे, इसी महीने अभी शुक्र भी राशि परिवर्तन करेंगे। हम उसके भी उपाय आपको बताएंगे, वो भी सुनिएगा और ज़रूर कीजिएगा। आइए, समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं साथ को भगवान शिव शंभू से।
ॐ आत्मा गिरिजामती सहचरा प्राणा शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधिस्थिति संचारपदयो प्रदक्षिणविधेः श्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात् कर्म करोमि तद्दखिलं शम्भोस्तवाराधनम्। चन्द्रोद्भासितशेखरे स्मर हरे गंगाधरे शंकरे सर्पे भूषितकण्ठकर्णविवरे नेतृत्ववे स्वानरे दन्ते त्वकृतसुन्दरां वरदरे त्रैलोक्यसारे हरे मोक्षार्तिं कुरु चित्तवृत्त्यमचलं मन्येस्तु किं कर्म वे। वन्दे देव उमापतिं सुरगुरुं वन्दे जगत्कारणं वन्दे पन्नगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पतिं वन्दे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनां वन्दे मुकुन्दप्रियं वन्दे भक्तजनश्रयं च वरदां वन्दे शिवं शङ्करम्। ॐ कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि।
कवच बना लें, ध्यान करें, शिव शंभू का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, समय समय पर जब जब ये ग्रह बदलते हैं, चाहे हम दो मिनट के लिए करें, लेकिन हमें उपाय कर लेना चाहिए ताकि ग्रहों का कोई नकारात्मक प्रभाव हमारे ऊपर, हमारी फैमिली के ऊपर, विश्व के ऊपर न आने पाए। अगर एक परिवार में एक व्यक्ति भी उपाय कर लेता है तो उससे पूरे परिवार को लाभ मिलता है। जैसे एक अगरबत्ती आप कहीं भी जला दीजिए, अगर हज़ार व्यक्ति भी वहाँ बैठे हैं, सबको उसकी सुगंधि प्राप्त होती है।
आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
गुरुजी मैं गुवाहाटी से आई हूँ और मैंने टीवी में ही आपका प्रोग्राम देखा था जिसमें आपने मुझे मतलब मैंने सुना था उसमें आपने हिम हमसा सूर्य को देखते हुए बताया था तीन माला करने के लिए।
हाँ जी। हम्म हम्म।
वो मैंने जब से शुरू किया सॉरी शक्ति सी मैं बहुत मुसीबत में रही हूँ। एक पावर सा मेरे अंदर आया और मैंने मुझे एक नेगेटिविटी दूर हुई और मतलब मैंने ऐसा फील किया कि मैं उस प्रॉब्लम को फेस कर सकती हूँ। और अभी भी मतलब कंटिन्यू है मेरा वो, तब तक शायद जब तक मेरा जीवन रहेगा, जब तक मेरी प्रार्थना पूरी ना हो जाए।
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
Thank you so much.
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।